हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। आज हम देखेंगे PILOT 2000 कंट्रोलर में प्रोग्राम कैसे स्टोर किया जाता है। तो आइए ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए शुरू करते हैं। जब भी हम इस कंट्रोलर को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले डिस्प्ले पे देखिए सेलेक्ट रिकॉर्ड, ये फ्लैश होता है। जब ये मैसेज आता है तो मल्टी फंक्शन कीबोर्ड से हमें एक से बीस तक में कोई भी एक बटन ऑन करना होता है। यहाँ आप देखिए एक नंबर ये लाइट जल रही है, तो यहाँ मतलब हमारा ये काम ओके है। उसके बाद में हम प्रोग्राम में आ जाते हैं, क्योंकि हम आज प्रोग्राम को स्टोर करना सीख रहे हैं। प्रोग्राम वाला बटन दबा दिया तो यहाँ पर ऑप्शन आ गया हमारे पास में सेलेक्ट प्रोग्राम का। तो अभी हम सेकंड पेज पे पहला प्रोग्राम इसको एडिट कर रहे हैं। यहाँ देखिए इस प्रोग्राम की लेंथ शो कर रहा है, दो कर्सर यहाँ दिखा रहे हैं, यानी ये अभी एकदम खाली है, यहाँ कोई भी वैल्यू स्टोर नहीं की गई है। अगर ये प्रोग्राम पहले से स्टोर होता तो यहाँ हमें एक दो तीन चार ऐसा कुछ करके दिखाता अभी कितने सीन उसके अंदर स्टोर किए गए हैं। तो आगे बढ़ते हैं। ये आने के बाद में हमें यहाँ ओके करना है डिस्प्ले के साइड में। ओके करने के बाद में हमारे पास में यहाँ ऑप्शन रहता है, स्क्रीन में देखना है edit scene, edit scene okay. ये आने के बाद में यहाँ हमें शो कर रहा है सेलेक्ट फिक्सचर, मतलब एक से बीस या सेकंड पेज पे जब हम आते हैं इक्कीस से चालीस, हमें यहाँ कोई ना कोई एक फिक्सचर सेलेक्ट करना ज़रूरी रहता है। तो सबसे पहले हम मान लीजिए ये वाला फिक्सचर सेलेक्ट कर रहे हैं, एक नंबर। ये फिक्सचर सेलेक्ट करते ही हमें यहाँ डिस्प्ले एरिया में देखना है। आजकल जो एलईडी पार्स आ रही हैं, जो आरजीबी LED पार हैं, वो लगभग जो उनमें कार्ड का जो फंक्शन रहता है डीएमएक्स वाला, वो एक नंबर पे लाल, दो नंबर पे हरा और तीन नंबर पे नीला रहता है। तो उसी को बेसिकली मानते हुए हम आज उसी सिस्टम से, उसी डीएमएक्स एड्रेस से उसको स्टोर करेंगे। आपके पास में जो भी लाइट्स हो उसके बारे में आपको उसकी मैनुअल से बेहतर जानकारी मिल जाएगी। तो देखिए मान लीजिए ये लाल है, इसकी वैल्यू हमने कर दी फुल, तो ये लाल जब जल रहा है हम इस, हमें इसको स्टोर करना है। स्टोर करने के लिए हम ये बटन दबाते हैं स्टोर। तब डिस्प्ले में दिखाता है सेलेक्ट डेस्टिनेशन सीन, मतलब कौन से सीन में आप इसको स्टोर करना चाहते हैं। तो इसके लिए आपको ये स्टोर बटन दबाए रखना है और इसके साथ ही यहाँ से एक बटन दबाना है जिसके अंदर ये वैल्यू स्टोर होगी। जैसे मान लीजिए हमने ये एक नंबर बटन दबा दिया तो लाल इसमें स्टोर हो गया। अब लाल को हम यहाँ से बंद कर देते हैं। सेकंड हमने ले लिया ग्रीन, सेम प्रोसीजर स्टोर। अब यहाँ पे हम दो नंबर बटन दबा देंगे, ये हो गया ग्रीन। उसके बाद में ये हमने ग्रीन बंद कर दिया। तीसरा ले लिया ब्लू, फिर से वही स्टोर, और ये तीन नंबर पे हमने कर दिया स्टोर। ऐसे आप जितने कलर यहाँ चाहें वो स्टोर कर सकते हैं। और फाइनली जब आप उसको सेव करना चाहते हैं तो आपको यहाँ से एडिट एंड then enter ये बटन प्रेस करना है और ये आपका स्टोर हो जाएगा। इसको प्ले करने के लिए आप सेम प्रोसीजर रहेगा।
कंट्रोलर आप स्टार्ट करेंगे, मास्टर डिमर ऑन करेंगे। यहाँ रिकॉर्ड वाली ये बटन आपको जलता हुआ मिलेगा। यहाँ से एक नंबर ऑन किया प्रोग्राम। ये सेकंड पेज पे पहला था, इसलिए आप दोबारा से सेकंड पेज पे जाएंगे और ये पहला, ऐसे आप इस प्रोग्राम को रन कर पाएंगे। Thank you. अगर आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, जहाँ तक पॉसिबल होगा आपको उसका समाधान ज़रूर दिया जाएगा।